अगिया के आई देवरनिया जेठनिया से पूछई जेठनिया से पूछई हो बहिनी कवन चरित्र तोहरी ओबरी देखत नीक लागई देखत छवि लागई हो बहिनी कवन चरित्र तोहरी ओबरी देखत नीक लागई देखत छवि लागई हो।
कि चार पांच वीडियो ऐसे स्क्रॉल करिए तो एक वीडियो ऐसी संवेदनशील आ जाती है जो देखने लायक नहीं है। आप भी को दिखी है आपको भी?
जी जी बिल्कुल जो लेडीज़ हैं जेंट्स की बात ही छोड़ो वो तो सिर्फ़ गाते ही होंगे।
हम्म हम्म हम्म
लेडीज़ जो अपनी हैं अपनी खुद अपनी इज़्ज़त की धज्जियाँ अपना खुद उड़ा रही हैं उनको अपनी इज़्ज़त की परवाह नहीं है।
हम्म हम्म
तो बहुत बुरा लगता है बच्चे भी देखते हैं मोबाइल चालू करते हैं तो पहले आ जाता है।
हम्म।
क्या करें वो लोग को कि वो लोग को जब नहीं शर्म है।
दिनेश लाल यादव निरहुआ जी का पहला जब एल्बम आया था खुशबू राज जी के साथ और खुशबू खुशबू राज जी भी कहीं ना कहीं देसी पारंपरिक lokgeetों को लेकर के चली लेकिन लंबे समय तक नहीं चल पाई। तो परिवर्तन करना पड़ेगा आपको।
जी लेकिन ऐसा भी परिवर्तन नहीं कि एकदम से मतलब कोई कुछ भी कह दे ऐसा भी नहीं होना चाहिए।
हम्म,
और हमें ऐसे परिवर्तन करना भी हमारे भी गाने के लिए बड़ी कंपनी से आई है वे म्यूजिक हाँ वहाँ से।
हम्म, वेव म्यूजिक वेव म्यूजिक बहुत बड़ी कंपनी है।
हाँ तो उनके वो मतलब बोले हैं गाने हमारा गाना लेने के लिए तो मुझे उस पर भी देना है।
हम्म, हम्म,
भाई कौन सा गाना आएगा मुझे नहीं पता क्या गाना मुझे देना है।
हम्म।
तो मैं तो कोशिश पूरा करूँगी कि हम ऐसा गीत ना गाएँ कि जो समाज में सुनने लायक ना हो और हमें भी जो हम नहीं गाएँगे हमसे ज़बरदस्ती थोड़ी ना कोई गवाएगा।
बिल्कुल ज़बरदस्ती कोई नहीं कर सकता है।
तो हम नहीं गाएँगे तो कोई ज़बरदस्ती हमसे थोड़ी ना करेगा। तो बस यही हम लोग का विचार है अब आगे भगवान जाने ऐसे ही सलामत रखे रहें और
साथ ही साथ ही साथ हमारा एक निवेदन भी है कि प्रतिबिंब बन के आप लोगों को खड़े रहना है उन अश्लील कलाकारों के सामने जो कि शॉर्टकट अपनाते हैं। अभी देख रहे हैं हम तीन चार या पाँच छः महीनों से देख रहे हैं कि अश्लीलता सोशल मीडिया पे इतनी बढ़ चुकी है कि चार पांच वीडियो ऐसे स्क्रॉल करिए तो एक वीडियो ऐसी संवेदनशील आ जाती है जो देखने लायक नहीं है। आप भी को दिखी है आपको भी?
जी जी बिल्कुल जो लेडीज़ हैं जेंट्स की बात ही छोड़ो वो तो सिर्फ़ गाते ही होंगे।
हम्म हम्म हम्म
लेडीज़ जो अपनी हैं अपनी खुद अपनी इज़्ज़त की धज्जियाँ अपना खुद उड़ा रही हैं उनको अपनी इज़्ज़त की परवाह नहीं है।
हम्म हम्म।
तो बहुत बुरा लगता है, बच्चे भी देखते हैं, मोबाइल चालू करते हैं तो पहले आ जाता है। क्या करें वो लोग को कि वो लोग को जब नहीं शर्म है कि वो लोग के देवर जेठ नहीं है घर में, कि ननद नंदोई नहीं घर में। अभी हमारे भी परिवार हैं, हमारे नंदोई उन्दोई बहुत खुश होते हैं कि ये बहुत अच्छा चीज़ है और हमारा भी नाम होता है। जी, तो उन लोग के भी परिवार होंगे कि ऐसा गलत कर रही हैं तो कोई उंगली उठाने वाला नहीं है। क्या वो लोग के पास नहीं जाता होगा उनके तो वो लोग को अगर दबाव लगाते हैं, अगर बोलते हैं तो ऐसा नहीं करती ना, कोई नहीं दबाव लगाता इसका मतलब।
क्यों नहीं जाता होगा? चाहे एडल्ट वीडियो हो या एडल्ट गीत हो, अगर एडल्ट के दायरे में है, जैसे मतलब हम बालिग हैं, नौजवान हैं, देख रहे हैं, तो हम समझ सकते हैं परिस्थितियों को।
कोई
लेकिन जब से कोविड का दौर आया है तब से बच्चे जो है मोबाइल स्क्रीन पे आ गए हैं। पढ़ाई लिखाई उनकी जो है सब मोबाइल स्क्रीन से चल रही, आदती हो गए हैं। आपके भी बच्चे हैं, तो क्या कंडीशन है एक बार दर्शकों को बताइए, कितनी परेशान रहती हैं आप?
जी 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 जी। <laughs> मोबाइल तो बच्चे को चाहिए ही चाहिए और उसमें मैसेज आता है, उसमें होमवर्क आ रहा है तो उनको चाहिए। होमवर्क किए उसके बाद वो देखना चालू कर दिए अपना दुनिया भर तामझाम, कार्टून हुआ कुछ भी।
और ज़्यादा से ज़्यादा साठ वीडियो ही देखते हैं बच्चे।
शॉर्ट वीडियो बच्चे बहुत देखते हैं, उसमें भी कार्टून भी आता है ना, तो वो देखने के चक्कर में सब देखते हैं तो उसमें सब चीज़ें आती हैं।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ।
तो कितना आप क्या करोगे, समझ में नहीं आता है। और ना दो तो तब भी नहीं बनता, दो तब भी नहीं बनता।
मतलब हर माँ बाप की समस्याएं हैं और समस्याएं पैदा करने वाली वो महिलाएं हैं जिनको ये ज्ञात नहीं कि वो अपने मायके के पिता की पगड़ी है, पति की पति का सम्मान है, उनको नहीं समझ में आता है।
कितनी लेडीज़ गाड़ी गाली देती हैं, जो लेडीज़ देखती हैं वो उनके ऊपर उनका शॉर्ट हाँ बना के गाली भी देती हैं कि ऐसा गीत बनाती है गंदी गंदी।
रिमिक्स बना के। हाँ
जेंट्स भी गाली देते हैं, लेडीज़ भी गाली देती हैं, उनका वीडियो डाल के फिर उसके बाद खूब अच्छे से गाली देंगे, फिर भी शर्म नहीं है।
हाँ हाँ। धीरे धीरे हम भी देख रहे हैं कि पूर्वांचल जो है अश्लीलता के तर्ज पे डेवलप हो रहा है। बिहार के तौर पे जो है, बिहार के तर्ज पे अश्लीलता यहाँ भी डेवलप हो रही है।
जैसे
आप जैसे कलाकारों को फाइट करना है और बताना है कि केवल और केवल अश्लील ही नहीं, अच्छे गाने भी चलते हैं मार्केट में।
बिल्कुल बिल्कुल चलते हैं।
जैसे वीरेंद्र चौहान का एक गाना आया है अभी, जो बहुत पुराने निरहुआ हैं, कुछ समय के लिए विलुप्त हुए थे लेकिन फिर से आए और आए तो धमाल मचा दिए। वीरेंद्र चौहान जी, उनका एक गाना आया था सोहर गीत, डीएम हुई है, सीएम हुई है, देखिए कितना अच्छा गाना है।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल बहुत।
और ये सोहर है, ये ही सोहर आप हमारे दर्शकों को सुना दीजिए।
<laughs> ये सोहर तो मुझे पूरे याद नहीं है।
हमारा बुझाता babua dm hoihe,
उससे ऊपर सीएम हुई हैं, ऐसा कुछ गीत।
हाँ उसे ऊपरा पीएम हुई है ना,
इस पे
एक ही लाइन।
तो हमरा बुझाता babua dm hoihe, ओसे ऊपरा पीएम होई है हो, ए बबुआ हिंद के सितारा।
हम निवेदन करना चाहेंगे आपसे वंदना जी कि जैसे निरहू जी का एक गाना आया है सोहर गीत, तो ऐसे ही सोहर आपका भी आना चाहिए, क्योंकि एक ही सोहर जुग जुग जिया सुललनवा, मतलब कब का ये गाना निकला लेकिन आज भी ट्रेंड करता है। जब भी अ, किसी के यहाँ बेटा वगैरह या मतलब संतान की प्राप्ति होती है तो ये गाना ज़रूर बजाया जाता है।
जी जी बिल्कुल बजाया जाता
तो ऐसे ही एक गाना ट्रेंड करना चाहिए bandana dubey जी का।
है। जी बिल्कुल करेंगे और गीत हम बनाएंगे, सोहर गीत। सोहर गीत तो हम गाए हैं। अगिया के आई देवरनिया जेठनिया से पूछई, जेठनिया से पूछई हो बहिनी कवन चरित्र तोहरी, ओबरी देखत नीक लागई, देखत छवि लागई हो बहिनी कवन चरित्र तोहरी, ओबरी देखत नीक लागई, देखत छवि लागई हो। तुहसे मैधना कैधा नहीं तीन दसई जौके आगर, दसई जौके आगर हो बहिनी कवन गर्भवा के मातलिता हम ना जनायु त हम ना बतायु हो बहिनी कवन गर्भवा के मातलिता हम ना जनायु त हम ना बतायु हो।
बहुत बहुत धन्यवाद। अभी जब हम आपके यहाँ आ रहे थे, एक मोटिवेशन है उन लोगों के लिए जो अश्लील कार्य करते हैं, गंदी वीडियो बनाते हैं। आज अगर यूट्यूब पे, फेसबुक पे कोई वीडियो बनाता है तो उसके जो क्षेत्रीय लोग होते हैं वो गाली देते हैं, पीठ पीछे गाली देते हैं। लेकिन जब हम आपके यहाँ आए हैं, जिस गली से हमको मुड़ना था वहाँ हम चाय पीने के लिए रुके। वहाँ रुके तो ऐसे चर्चा हुई कि मतलब ये घनश्यामपुर है ना, तो कहें हाँ। तो ऐसे बातचीत होने लगी तो उन्हें बोले कि उन्होंने बोला कि यूट्यूब बनाना है क्या, मतलब देसी व्यक्ति थे। तो हम कहें हाँ, भाई साहब से वार्ता हुई तो कहें अच्छा bandana dubey जी हैं, ये देखिए ये गली जाएगी और जाइए वो मिल जाएंगे वहाँ पे लोग। मतलब एकदम प्रसन्नता से, उत्सुकता से, उनके मन में तनिक भी ये भाव नहीं था कि ये वीडियो बनाते हैं, मतलब हेट के निगाह से नहीं देखे। बड़ा अच्छा लगा और बड़ा ही अच्छा आप लोगों का प्रयास है। तो दर्शकों, अच्छा आपके चैनल का नाम archanatiwari अ, bandana dubey है ना, तो bandana dubey जी को आप लोग प्यार दुलार दीजिए, अच्छे अच्छे गाने इनके आ रहे हैं। और एक प्रयासरत, इनको प्रयासरत कह सकते हैं और साफ सुथरे ढंग से कार्य करने वाली कलाकार गायिका हमारे साथ bandana dubey जी जुड़ी थी। वीडियो आप लोग को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।